तो भैया और बहनों, आप लोगों के भी अभी तक नोट और सिक्के नहीं बिकी हैं तो दोस्तों आप सब लोग एकदम सही वीडियो में आ चुके हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि शर्मा, आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ करेंसी के यूट्यूब चैनल D.R.S helpline में। दोस्तों इस चैनल के माध्यम से आप सब लोगों के लिए वेरीफाइड ऑथेंटिक जानकारी दी जाती है। अगर आप लोगों को करेंसी सेल करनी है, पुराने जमाने के नोट और सिक्के बेचने हैं, लेकिन दोस्तों आप लोग थक चुके हो, यूट्यूब पर कई सारे वीडियो देख देख कर थक चुके हो, जिस भी बायर से कांटेक्ट करते हो कोई पैसा मांगता है तो कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करवाता है, लेकिन आपके नोट और सिक्के हैं वो बिक नहीं रहे, आप बहुत ही परेशान हो। तो दोस्तों आप सही जगह आ चुके हो। इस वीडियो के माध्यम से आपको रियल बायर के नंबर है वो आपको दिए जाएंगे। साथ साथ दोस्तों आपको इस वीडियो में कई सारी जानकारी ऐसी बताई जाएंगी जो जानकारी आपको बहुत ज्यादा धोखा दे चुकी है, यानी कि ऐसी गलती आप कर बैठे हो जिनकी वजह से आपके नोट और सिक्के अभी तक नहीं बिके और आगे भी ऐसी गलती अगर आप करते रहोगे तो आपके नोट और सिक्के नहीं बिकने वाले। इसलिए दोस्तों आप जो गलती करें उन गलतियों को आज ही सुधार लीजिए। और आज इस वीडियो में जो टिप्स बता रहा हूँ, जो रूल्स बता रहा हूँ नोट और सिक्के बेचने के लिए, एग्जीबिशन शॉप, कॉइन शॉप और बायर होते हैं वो नोट और सिक्के किस प्रकार कलेक्ट करते हैं, आपके नोट और सिक्के किस पर, प्रकार बिक सकते हैं, आप कैसे बायर से संपर्क करते कर सकते हो, ये भी आपको संपूर्ण जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो वीडियो बड़ा ध्यान से देखना और वीडियो को अगर आपने आगे पीछे करके देख लिया तो दोस्तों मेरी कोई गारंटी नहीं रहेगी और फिर आप लोग मुझे मत बोलना कि भाई आपने नंबर नहीं दिया या फिर आपने सही तरीका नहीं बताया। दोस्तों नोट और सिक्के बेचने के लिए कोई फीस नहीं लगती है, कोई आरबीआई चार्ज नहीं लगता है, किसी को पैसा ना दे। और दोस्तों कई सारे लोग हैं जो कमेंट बॉक्स से भी आपको रिप्लाई करते हैं, मैं old coin company से हूं, मैं old coin बायर हूं, कॉल मी, इस प्रकार के कई सारे लोग हैं। मैं कमेंट बॉक्स चेक करता हूं, कई सारे लोगों के कमेंट आए, वो सब फ्रॉड लोग हैं। उनके चक्कर में अगर आपने किसी को पैसा दे दिया, कई सारे लोग हैं जो आप भोले भाले लोगों से पैसे मांग रहे हैं वो लोग और बोल रहे हैं कि आपको एक हजार पचास देना पड़ेगा या फिर इक्कीस सौ पचास देना पड़ेगा, आप लोग देते भी हो, लेकिन उनके बावजूद भी आपके नोट और सिक्के वो नहीं खरीदते। इनका मतलब दोस्तों वो आपसे पैसे लेकर आपको सीधा ब्लॉक कर देते, आप उनका सोशल मीडिया के जरिए आप उनको कुछ नहीं सबक सिखा सकते हो, यानी कि वो आपके साथ बड़ा फ्रॉड कर सकते हैं और आप उनको कुछ नहीं कर सकते, आप उनको एक बाल भी बांका नहीं कर पाओगे। अगर आपने उनको पैसा दे भी दिया, आपके पास कई सारे सबूत है, फिर भी आप उनके लिए कुछ नहीं कर पाओगे। इसलिए दोस्तों आपको पहले से सावधान और सुरक्षित रहना होगा कि आपको किसी को पैसा नहीं देना है, फिर फ्रॉड लोग आपसे जबरदस्ती तो पैसे ले नहीं पाएंगे। यदि आप किसी को पैसा देते हो और सामने वाला बंदा आपको ये बोलता है कि आपके सात दिन के भीतर नोट और सिक्के खरीदे जाएंगे या फिर एक दो दिन के भीतर, तो दोस्तों आपको किसी को पैसा नहीं देना। अगर आपसे कोई पैसा मांग रहा है और आपको लग रहा है कि ये रियल बायर है तो उनको बोल दीजिए कि आधा पेमेंट आपको जो नोट और जो सिक्कों के बदले में आप हमको देंगे उनमें से आप आधा पेमेंट रख लेना। उनके बावजूद भी आपसे वो बात नहीं मान रहा तो उनको बोल देना कि आपको जो नोट और जो सिक्के हम बेचेंगे उनके बदले में जो हमको पेमेंट मिलेगा तब हम आपको जो आपका टैक्स या जो भी फॉर्म फीस लगेगी वो हम आपको दे देंगे। अगर उतनी भी बात नहीं मान रहा है तो उनको बोल देना कि नोट और सिक्के आप फ्री में ले जाओ, लेकिन भाई हमारे से एक हजार पचास मत लो, क्योंकि हम लोग तो सिर्फ नोट और सिक्के बेचने के लिए वीडियो देखते हैं, लेकिन आप लोगों को पैसे देने के लिए थोड़ी नहीं देख रहे। तो इसलिए भाइयों बहनों आप सब लोगों को सावधान रहे। कई सारे लोग हैं जो फ्रॉड करते हैं, तो कई सारे बेचारे भोले भाले गरीब लोग हैं जो नोट और सिक्के बेचना भी चाहते हैं लेकिन उनको सही रास्ता नहीं बताते, उल्टा वो अपना खुद का नुकसान कर बैठते हैं। तो इस वीडियो में आप सब लोगों को फायदे की बात ये कि आप सब लोगों को नोट और सिक्के बेचने के लिए सही रियल बायर है जो खरीदार है नोट और सिक्कों के, उनके नंबर मिलेंगे। साथ साथ दोस्तों आपको कई सारी बातों का, ऐसी बातों का सच्चाई का पता चलेगा जिनके लिए आपको वीडियो पूरा देखना होगा और वीडियो नंबर दूंगा उस नंबर पर आपको संपर्क करना होगा। चलिए दोस्तों आगे की जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। वीडियो में आगे बढ़ते उससे पहले आप सभी लोगों से मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो में आगे बढ़ते उससे पहले आप सब लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके पास कौन कौन से नोट है, कौन कौन से सिक्के हैं और आप हमारा वीडियो भारत के किस राज्य से देख रहे हो। ये सारी जानकारी हमें कमेंट बॉक्स में बतानी जरूरी है। यदि आप कमेंट नहीं करोगे तो वीडियो देखा हुआ आपका बेकार जाएगा, क्योंकि जो लोग सबसे ज्यादा कमेंट करेंगे सिर्फ उन्हीं लोगों के नोट और सिक्के बिकवाए जाएंगे। चलिए दोस्तों आगे की जानकारी आप ध्यान से सुन लीजिए, आपको नंबर भी मिल मिलेगा, सारी चीजें आपको मिलेगी। दोस्तों अभी मैं आपको अलग अलग नोट और अलग अलग सिक्कों की जो प्राइस है, वो कीमत है, वो आपको बता देता हूं कि आपके पास कौन कौन से नोट और कौन कौन सिक्के होने चाहिए ताकि इस वीडियो के माध्यम से आपको बेचने में ज़्यादा कीमत मिल सके। तो आपको मैं अलग अलग रेयर नोट और रेयर सिक्के हैं वो बता देता हूँ कि आपके पास ये नोट और ये सिक्के होने चाहिए। तो सबसे पहले आप एक रुपये का नोट देख रही है, एक रुपये वाला नोट होता है, इस प्रकार का एक रुपये वाला नोट होता है। यहाँ पर देखिए एक रुपये के सिक्के की यहाँ पर तस्वीर बनाई गई है और सिक्के के ऊपर सन अठारह सौ उनसत्तर उन्नीस सौ अड़तालीस लिखा हुआ होना चाहिए और इसके हस्ताक्षर है वो आई जे पटेल के हस्ताक्षर होने चाहिए। तो आपको एक नोट के बदले में दो लाख साठ हजार रुपये कीमत मिल सकती है। अगर एक रुपये वाला नोट आपके पास है तो आप हमें कमेंट करके बता देना कि भाई साहब मेरे पास ये नोट है और मेरा नाम ये है। इतनी सी आपको कमेंट बॉक्स में बतानी होगी। आगे मैं आपको जो नंबर दूंगा उस नंबर पर फोटो खींच कर भेजना होगा।
अगला दोस्तों सौ रुपए वाला नोट है। ये नोट तो दोस्तों आप सभी लोगों के पास होगा, लेकिन इसमें सात सौ छियासी की सीरियल नंबर है, ये आपके नोट में नहीं होगी। अगर आपके नोट में सात सौ छियासी की सीरियल नंबर पाई जाती है तो आपका नोट रेयर होता है और इस नोट के बदले में आपको कम से कम चार लाख रुपए की कीमत रोकड़ मिल जाएगी। अगर आपके नोट में सात सौ छियासी की सीरियल नंबर, सीरियल नंबर या तो अंकों के पीछे हो या फिर आगे, वो आपका कोई मायने नहीं रखता है, लेकिन सात सौ छियासी सीरियल नंबर वाला नोट है तो आपको काफ़ी अच्छी कीमत मिल जाएगी। अगर आपके पास में है तो भी आप हमें भेज देना। अगला दोस्तों कॉइन है, ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर की जन्म शती पर उन्नीस सौ उन्नबे में ये कॉइन जारी किया गया। इस कॉइन की कीमत आपको पंचानवे लाख रुपए भी मिल सकती है, क्योंकि हाल ही में हमारे पास इस कॉइन की बहुत ज़्यादा डिमांड रखी गई है और ये कॉइन बहुत कम लोगों के पास मिलता है, इसलिए इस कॉइन की इतनी कीमत बढ़ा दी गई। और ये कॉइन अगर आप लोगों के पास है तो भी आप कम से कम आप नब्बे लाख रुपए तक कीमत एक कॉइन के बदले में आसानी से कमा लोगे। अगर आपके पास ये कॉइन है तो भी आपका सेल हो जाएगा। और आपके पास पाँच सौ रुपये वाला नोट है तो आपको इस नोट के बदले में काफ़ी अच्छी, यानी कि दो लाख रुपए के समथिंग आपको एक नोट के बदले में कीमत मिल जाएगी अगर आपके पास है तो। इसमें देखना है गवर्नर है वो दूध सुब्बा राव जी गवर्नर होते हैं और यहाँ पर पाँच सौ रुपये लिखा होना चाहिए। और यहाँ पर देखोगे सफ़ेद वाटर मार्क और यहाँ पर देखोगे महात्मा गांधी जी की पोर्ट्रेट होनी चाहिए और सीरियल नंबर इस प्रकार होना चाहिए। तो आपको दो लाख अठारह हजार, यानी कि ये नोट तो जैसे कि मैं आपको बताऊं उदाहरण सहित, तो आठ नवंबर 2016 को पाँच सौ और हज़ार रुपये के नोट मोदी सरकार के द्वारा बैन किए थे। इन्हीं में से हमारे पास कलेक्शन में जो नोटों की कमी आई थी तब इसको नोट को भी शामिल किया गया। अगर आपके पास ये नोट है तो आपको दो लाख अठारह हजार रुपये यानी कि एक नोट के बदले में कीमत आपको मिल सकती है। अगला दोस्तों एक रुपये का कॉइन है, सन उन्नीस सौ पिचासी का ये कॉइन है। अगर आपके पास सन उन्नीस सौ पिचासी में जारी किया गया एक रुपये का इस प्रकार का कॉइन है, साइडों में देखिए गेहूं की बालियां बनी होनी चाहिए, पीछे की साइड में देखा अशोक स्तंभ सत्य में जयते भारत इंडिया इंग्लिश में हिंदी में लिखा होना चाहिए। और यहाँ पर एक मिंट मार्क नजर आ रहा है, ये हर कोई कॉइन में नहीं आएगा। और यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ ई एक्स पी कॉइन, अगर आपके पास इस प्रकार का ई एक्स पी कॉइन वाला होना चाहिए तो आपको एक लाख उन्नीस हजार रुपये यानी कि एक कॉइन के बदले में आपको कीमत मिल जाएगी। अगर आपके पास एक रुपये का ऐसी थीम वाला एक ई एक्स पी कॉइन होता है तो आपको एक लाख उन्नीस हजार रुपये आसानी से आपको कीमत मिल जाएगी। अगला दोस्तों जवाहरलाल नेहरू जी के पोर्ट्रेट वाला पचास पैसे वाला कॉइन है। अगर आपके पास ये पचास पैसे वाला कॉइन होता है तो भी आपको एक कॉइन सेल करते हो तो आपको कम से कम पच्चीस हजार रुपये कीमत आसानी से मिल सकती है। इसके आपको बैक साइड से मैं आपको दिखाऊं, अशोक स्तंभ होना चाहिए, सत्यमेव जयते लिखा होना चाहिए और पचास पैसे यहाँ पर लिखा होना चाहिए, भारत लिखा होना चाहिए, पैसे लिखा होना चाहिए। और ऐसे हमें कलेक्शन के लिए जो कॉइन चाहिए वो लगभग दो लाख का कॉइनों का समथिंग कलेक्शन चाहिए। तो अगर आपके पास ये पचास पैसे वाला जवाहरलाल नेहरू जी की पोर्ट्रेट वाला ये कॉइन होता है सन उन्नीस सौ उन्नीस सौ चौसठ यहाँ पर लिखा होना चाहिए। दोनों साइड आप देखोगे तो आपको मिंट मार्क है, वो स्टार के मिंट मार्क नजर आएंगे। अगर आपके पास ये कॉइन है तो भी आपका चलेगा, आपके पास होना चाहिए। तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो या फिर आगे मैं आपको जो नंबर देने जा रहा हूँ उस नंबर पर फोटो खींच कर भेज देना होगा। अगला दोस्तों नोट है, ये पाँच रुपये के महात्मा गांधी जी के पोर्ट्रेट वाला नोट होना चाहिए। इस नोट की हम आपको कीमत बताएं तो एक लाख बत्तीस हजार रुपये यानी कि एक नोट के बदले में कीमत मिल जाएगी, क्योंकि हमें ऐसे कलेक्शन के लिए छह लाख नोट चाहिए। तो अगर आपके पास ऐसा नोट है तो भी आप हमें भेज सकते हैं। यहाँ पर अशोक स्तंभ होना चाहिए, सफेद वाटर मार्क यहाँ पर देख सकते हो और यहाँ पर देख सकते हो महात्मा गांधी जी के पोर्ट्रेट होना चाहिए। अलग अलग भाषा में यहाँ पर देखो फाइव पाँच रुपये पाँच रुपये यहाँ पर फाइव रुपीज़ लिखा होना चाहिए। और ये नोट है तो आपको एक लाख बत्तीस हजार रुपये रोकड़ कीमत दी जाएगी आपको हैंड टू हैंड। पहले आप हमें कमेंट करके बता देना कि सर मेरे पास पाँच रुपये महात्मा गांधी जी वाला नोट है, तो आपको पहले आपको बोलोगे तो भी आपका कीमत अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाएगी, उनके बाद आपका नोट कलेक्शन किया जाएगा। इसी के साथ ही दोस्तों अगला दो रुपये वाला नोट है, ये भी महात्मा गांधी जी के पोर्ट्रेट वाले यहाँ पर देख सकते हो, अलग अलग भाषाओं में दो रुपये दो रुपये लिखा होना चाहिए और यहाँ पर इंग्लिश में टू रुपीज लिखा होना चाहिए, यहाँ पर आरबीआई का लोगो भी होना चाहिए। और इस नोट की कीमत की बात करें तो तीन लाख बारह हजार पाँच सौ पिचहत्तर रुपये यानी कि एक नोट के बदले में कीमत मिल सकती है। अगर आपके पास है तो भी आपका नोट चलेगा। अगला दोस्तों दस रुपये के दो कॉइन है, ये दोनों कॉइन मिल जाते हैं, दोनों कॉइन आप सेल करके दो लाख छिहत्तर हजार रुपये यानी कि कीमत कमा सकते हो। लेकिन इन कॉइन में मैं आपको अंतर बता दूं, यहाँ पर भी दस रुपये वो कॉइन के बीच में लिखा हुआ है और यहाँ पर यहाँ पर दस रुपये लिखा हुआ वो आधे कॉइन के बीच में और साइड में यहाँ पर दोनों भागों में लिखा हुआ होना चाहिए। दोनों कॉइन आपको मिल जाते हैं दो लाख छिहत्तर हजार चार सौ पचास रुपये यानी कि दोनों कॉइन की कीमत मैं बता रहा हूँ। लेकिन अगर आपके पास इनमें से एक कॉइन भी मिल जाता है तो आपको काफी अच्छी यानी कि कीमत मान कर चले तो एक लाख बीस हजार रुपये के समथिंग आपको एक नोट के बदले में कीमत मिल जाएगी। अगर आपके पास है दस रुपये वाले कॉइन तो भी आप हमें कमेंट करके बता देना इस वीडियो के नीचे कि सर मेरे पास ये कॉइन है और मैं आपका वीडियो भारत के इस राज्य से देख रहा हूँ। अगला दोस्तों पचास पैसे के इंदिरा गांधी वाला कॉइन है, ये दोस्तों पांच रुपए के भी कॉइन होते हैं, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं पचास पचास पैसे वाले। अगर आपके पास पचास पैसे वाला कॉइन होता है तो आपको दो लाख बानवे हजार चार सौ पचास रुपये यानी कि एक कॉइन के बदले में कीमत मिल सकती है। यहाँ पर अशोक स्तंभ होना चाहिए, सत्य में जयते यहाँ पर लिखा हुआ देख सकते हो और पचास पैसे का ये कॉइन है और इंदिरा गांधी के यहाँ पर पोर्ट्रेट होने चाहिए, सन उन्नीस सौ सत्रह उन्नीस सौ चौरासी लिखा होना चाहिए। तो दोस्तों ये जितने भी नोट और जितने भी कॉइन मैं आपको बता रहा हूँ ये सभी रेयर नोट और रेयर कॉइन है। इन सभी को आप घर बैठे भी सेल कर सकते हो हमारी कंपनी के द्वारा और हमारी कंपनी के नंबर आपको आसानी से मिल जाएगी। तो अगर आप घर बैठे सेल करना चाहते हो, किसी को कोई रजिस्ट्रेशन फीस शुल्क चार्ज देने की जरूरत नहीं है। तो घर बैठे आपको सेल करने के लिए मैं आपको एक छोटी सी ऑनलाइन प्रोसेस बता रहा हूँ, उस प्रोसेस को आपको ध्यान से समझकर हमारे नंबर लेना होगा और वहां से आप नंबर लेकर कॉन्टेक्ट करोगे तो आपके नोट और सिक्के वो आसानी से सेल भी हो जाएंगे।
दोस्तों, अगर आप घर बैठे अपने नोट और सिक्के बेचना चाहते हो, हमसे कांटेक्ट करना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन ओपन करना है और यहाँ पर आपको एक नीले कलर का लिंक मिलेगा। इस लिंक पर यहाँ पर जो मैं बता रहा हूँ उस प्रकार आपको क्लिक करना है। फिर आपको क्रोम ब्राउजर में यहाँ पर क्लिक करना है। क्रोम ब्राउजर में क्लिक करते हैं यहाँ पर थोड़ा नेट स्लो होगा। फिर इसके बाद यहाँ पर डाउनलोड मोर इस प्रकार का ऐसा आएगा। आपको इस प्रकार एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी। इस एप्लीकेशन के अंदर आपको जो है अपने मोबाइल नंबर देने होंगे। फिर इस प्रकार ऐसा ऑप्शन आएगा। फिर यहाँ से आपको नीचे से काट देना और यहाँ पर देखिएगा डाउनलोड हो रहा है। तो अभी थोड़ा नेट स्लो है तो डाउनलोड हो जाएगा। उस प्रकार ऊपर ऐसी दी गई, ऐसे करके आपको नीचे से काटना है। फिर ऐसे बताएगा, यहाँ पर आप क्लिक करोगे ऐसे डाउनलोड होगा। तो इस प्रकार आपके फ़ोन में ऐसे एप्लीकेशन डाउनलोड होगी। डाउनलोड होने के बाद आपको जो नंबर देना है वो किस प्रकार देना है। अब देखिए एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुकी है, इसको यहाँ से ओपन करना होगा। अभी ये ओपन हो रही है अपने फ़ोन के अंदर। उसके बाद ओपन जब हो जाए तो उसके अंदर आपको अपने वो नंबर देने हैं जो आपने आज तक कहीं कोई बैंक अकाउंट में नहीं दिए हो। बैंक अकाउंट में दिए वो नंबर यहाँ पर मत देना दोस्तों, कभी कभार एप्लीकेशन क्रैश भी हो जाती है। तो इस प्रकार ये एप्लीकेशन लोड होगी। लोड होने के बाद यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगा और यहाँ पर देखिएगा अपना एक अकाउंट बनाना होगा और अपने नाम का बनाना होगा। तो इस प्रकार यहाँ से थोड़ा नेट स्लो चल रहा है, लोड होने में थोड़ा टाइम लग रहा है। तो यहाँ पर देखिए भाषाएं लिखिए, आप कौन सी भाषा में इस एप्लीकेशन को लॉगिन करना चाहते हो। मैंने यहाँ पर हिंदी चुन लिया है, तो हिंदी चुन के आप यहाँ पर नीचे साइन इन पर क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पर नीचे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल नंबर से लॉगिन करना होगा। मेरे पास दो सिम है तो मैं किसी एक सिम से लॉगिन कर देता हूँ। ये मेरा नंबर है, मेरे नंबर पर ओटीपी आ चुकी है। तो इस प्रकार यहाँ पर अलाउ का ऑप्शन देकर यहाँ से लॉगिन कर लेना। जब लॉगिन हो जाए तो इस प्रकार आपके नंबर होंगे वो सीधा बाहर से संपर्क में कॉन्टैक्ट लिस्ट में जुड़ जाएंगे और बाहर हाथों हाथ आपसे कांटेक्ट कर लेगा। आप कहीं के रहने वाले हो, आपसे हाथों हाथ संपर्क कर लेगा। तो आपके नंबर यहाँ पर दीजिए अपने नोट।